हाय एवरीवन, फिर से एक न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप एक पीएफ मेंबर हैं तो दोस्तों वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जब भी आप अपना Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों आपका Uan Number activate नहीं हो पाता है और यहाँ पे काफी सारा आपके पास एरर्स हो जाता है, जिसके कारण से आपका Uan Number activate नहीं हो पा रहा है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको पांच रीजन बताने वाला हूँ जिसके कारण से दोस्तों आपका Uan Number activate नहीं हो पाता होगा। तो यहाँ पर दोस्तों रीजन के साथ साथ दोस्तों उसका क्या मतलब होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा और उसे किस प्रकार से ठीक करेंगे, इसे क्या ठीक करने का प्रोसेस होता है वो भी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल, काफी नॉलेजेबल होगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं, फटाफट जान लेते हैं और सीख लेते हैं। सबसे पहले सो स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे सो जितना भी प्रॉब्लम आता होगा Uan Number activate करने के समय दोस्तों, तो यहाँ पे सो मेनली पांच ही प्रॉब्लम आता है, जो यहाँ पे मैं एक पीडीएफ फाइल के जरिए मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं कंप्लीट जानकारी दूंगा, ऐसा क्यों आता है, इसका क्या मतलब होता है, क्या प्रॉब्लम है आपके Uan Number में, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, उसे किस प्रकार से ठीक करेंगे सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे पहला प्रॉब्लम की मैं बात करता हूँ। तो दोस्तों जब भी आप अपना Uan Number activate करने की कोशिश करते होंगे, पूरा डिटेल भी यहाँ पे फिलअप करते होंगे, डिटेल फिलअप करने के बाद जैसे यहाँ पे गेट ऑथेंटिकेट पिन पर क्लिक करते होंगे, उसके बाद फाइनली आपका Uan Number activate नहीं हो पाता है और दोस्तों यहाँ पे आपके पास हो जाता है dear member your enter mobile number does not match with the Aadhaar link mobile. ठीक है, इसका मतलब क्या होता है वो सबसे पहले समझ लेते हैं। दोस्तों जब अपना Uan Number activate करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे एक मोबाइल नंबर भी इंटर करना होता है, जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए मोबाइल नंबर यहाँ पे इंटर करना होता है। तो दोस्तों मोबाइल नंबर वही इंटर करना होता है जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक होता है। अगर दोस्तों आप अपना यहाँ पे Aadhaar card link mobile number यहाँ पे नहीं फिलअप कीजिएगा तो दोस्तों आपके पास इसी प्रकार से प्रॉब्लम आ जाता है, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो भी आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होगा वही मोबाइल नंबर दोस्तों जब अपना Uan Number activate करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों वही मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना होगा। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे क्यों ऐसा आ रहा है। तो सिंपल से इसका सोल्यूशन यही होता है, जो भी मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है वही मोबाइल नंबर आपको फिलअप करना है अपना Uan Number activate करते समय। ठीक है, तो ये दोस्तों जनरली कुछ लोगों के पास ऐसा प्रॉब्लम अगर आता होगा तो उनका मैं सोल्यूशन मैं आपको बता दिया हूँ। ठीक है, पहला प्रॉब्लम ये आता है। चलिए दूसरा प्रॉब्लम की ओर मैं चलता हूँ। दूसरा प्रॉब्लम दोस्तों नीचे जब मैं आ जाता हूँ, नीचे जब आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे दूसरा प्रॉब्लम आ जाता है। सबसे पहले दूसरा प्रॉब्लम क्या आता है वो सबसे पहले समझ लेते हैं। दोस्तों दूसरा प्रॉब्लम यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ नजर आता होगा, basic detail like name, DOB, gender और Aadhaar is are missing in UAN। ठीक है, इसका मतलब दोस्तों सिंपल से भाषा में आपको समझा देता हूँ। दोस्तों जो भी आपका बेसिक डिटेल है, जैसे कि आपका नाम हो गया, जैसे कि आपका डेट ऑफ बर्थ हो गया, जैसे कि आपका जेंडर हो गया, या तो फिर दोस्तों जो भी आपके आधार कार्ड पे डिटेल है वो डिटेल है दोस्तों आपका Uan Number में आपका सही से फिलअप नहीं किया गया, कुछ ना कुछ वहाँ पे मिसिंग है। जैसे कि जब आपका पीएफ अकाउंट खुलता होगा उस समय आपका जो कंपनी जो एम्प्लॉयर होगा वो आपका डेट ऑफ बर्थ छोड़ दिया होगा, डालते समय नहीं डाला होगा, या तो फिर आपका जेंडर नहीं डाला होगा, कुछ ना कुछ दोस्तों आपका गलत अपडेट कर दिया है आपके एम्प्लॉयर ने, या तो कुछ ना कुछ वहाँ पे खाली छोड़ दिया है, जिसकी वजह से आपके पास इस प्रकार से प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों सिंपल से इसका सोल्यूशन क्या होगा वो सबसे पहले समझ लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे सोल्यूशन भी बता दिया गया, please contact your employer for complete the detail. तो दोस्तों अपने एम्प्लॉयर से ही कॉन्टैक्ट करना है जहां से आपका पीएफ अकाउंट खुला हुआ है, तो उसी एम्प्लॉयर से आप कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट करने के बाद उनको बताना है कि मेरे Uan Number में मेरा आधार से कुछ ना कुछ डिटेल मिसिंग है, उसे आप फिलअप कीजिए। तो दोस्तों अपना वो लॉगिन साइट पर जा करके अपना वो लॉगिन करेगा, उसके बाद आपका डिटेल निकाल करके वहाँ से चेकआउट करेगा। कुछ भी मिसिंग रहता है तो जब फिलअप करके उसके बाद वो सबमिट कर देगा। उसके बाद फाइनली जब अपना Uan Number activate कर देंगे तो दोस्तों आपका Uan Number activate हो जाता है। ये था सो दूसरा प्रॉब्लम जो इस वीडियो में आपको बता दिया हूँ, इसका क्या सोल्यूशन होगा वो भी मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। चलिए सब तीसरा प्रॉब्लम की मैं बात करता हूँ। तीसरा प्रॉब्लम के लिए यहाँ पे नीचे की ओर आ जाता हूँ। नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ भी तीसरा प्रॉब्लम यहाँ पे नजर आ जाता है। ये भी दोस्तों काफी लोगों के पास ऐसा प्रॉब्लम आता है। तो चलिए तीसरा प्रॉब्लम क्या है वो सबसे पहले समझ लेते हैं। तीसरा प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ नजर आता होगा maximum attempt to the active UAN in a day is exceed. इसका मतलब दोस्तों यही होता है कि आप अपना Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश एक दिन में आप काफी बार कर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे जनरली यहाँ पे जब भी अपना Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो रखा गया है कि मैक्सिमम टाइम आप कितना बार यहाँ पे अपना Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश करेंगे, तीन या दोस्तों जनरली चार बार आप यहाँ पे Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश कर सकते हैं पर डे। एक दिन में दोस्तों जनरली आप तीन या चार या लगभग दोस्तों यहाँ पे पांच कुछ यहाँ पे टाइम रहता है, इसी के अनुसार आप एक्टिवेट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे लगातार काफी बार ट्राई करते रहिएगा, ट्राई करते रहिएगा तो दोस्तों आपके पास इसी प्रकार से मैसेज आ जाएगा maximum attempt to active UAN in a day, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पे कुछ टाइम के लिए आपको रुक जाना है, आपको नेक्स्ट डे आपको ट्राई करना है। अगर आप भी इस प्रकार से कोशिश कर चुके हैं, तीन या चार या पांच बार आप यहाँ पे ट्राई कोशिश कर चुके हैं, आपका uan activate नहीं हो पा रहा है और आपके पास भी मैसेज आ चुका है maximum attempt to active UAN in a day, तो दोस्तों यहाँ पे आपको नेक्स्ट डे आपको ट्राई करना है दोबारा से, ठीक है। चौबीस घंटे के बाद ही आप ट्राई कीजिएगा, उसके बाद दोबारा से आपका जो भी यहाँ पे एक्टिवेट करने का जो प्रोसेस होता है वो यहाँ पे चालू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे से कोई भी इसका प्रॉब्लम नहीं है, आपका सिर्फ दोस्तों आपने काफी बार ट्राई किया जिसकी वजह से यहाँ पे आपका ये खत्म हो चुका है। तो नेक्स्ट डे आप ट्राई कीजिए या तो फिर चौबीस घंटे के बाद ट्राई कीजिए, ठीक है। तो ये था दोस्तों तीसरा प्रॉब्लम, जो ये प्रॉब्लम काफी लोगों के पास नहीं आता है लेकिन कुछ लोगों के पास आता है अगर वो अपना Uan Number को सही तरीके से एक्टिवेट नहीं कर पाते हैं तो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे चौथा प्रॉब्लम की मैं बात करता हूँ। चौथा भी प्रॉब्लम सो काफी लोगों के पास यहाँ पे आता है। चौथा प्रॉब्लम सो काफी लोगों के पास दिखता होगा। चलिए मैं आपको सबसे पहले समझा देता हूँ। यहाँ पर सिंपल से भाषा में लिखा हुआ है date of birth receive from UID service does not match with the available data in unified portal, ठीक है। सिंपल से दोस्तों इसका मतलब यही होता है जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ आपके आधार कार्ड पे है वही डेट ऑफ बर्थ आपके यूनिफाइड पोर्टल आपके पीएफ अकाउंट से आपका यूएन अकाउंट से मैच नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से आपका Uan Number activate नहीं हो पाएगा, ठीक है। सिंपल से भाषा में आपको बता दे रहा हूँ फिर से, जो भी आपके आधार कार्ड पे आपका डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ आपका एम्प्लॉयर आपका कंपनी द्वारा आपके पीएफ अकाउंट में नहीं डाला गया है, जिसकी वजह से आपका Uan Number activate नहीं हो पा रहा है, ठीक है। सिंपल से भाषा में ये समझ गए होंगे इसका क्या मतलब होता है। तो एक्टिवेट कब होगा वो सबसे पहले समझ लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपना आधार कार्ड देखिए, आधार कार्ड में जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वही डेट ऑफ बर्थ आपको अपने पीएफ अकाउंट में करवाना होगा। तो सेम डेट ऑफ बर्थ करवाने के लिए आपको ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म फिलअप करना होता है, जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये फॉर्म वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इसे फिलअप कर सकते हैं। इसी फॉर्म के माध्यम से जो भी आपके आधार कार्ड में डेट ऑफ बर्थ है वही डेट ऑफ बर्थ आप अपना पीएफ अकाउंट में करवा सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देख लीजिए नजर आता होगा डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। तो इस फॉर्म के माध्यम से अपना डेट ऑफ बर्थ ठीक करवाइए, ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म आप फिलअप कीजिए। जब आपका डेट ऑफ बर्थ ठीक हो जाएगा उसके बाद ही दोस्तों आपका Uan Number activate हो पाएगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्या होता है, इसका क्या मतलब होता है वो मैं आपको बता दिया, इसका ठीक किस प्रकार से करेंगे वो भी मैं आपको बता दिया, ठीक है। लास्ट प्रॉब्लम से मैं आपको पांचवा प्रॉब्लम की ओर ले जाता हूँ और पांचवा प्रॉब्लम काफी लोगों के पास ये भी फेस करने के लिए मिलता होगा, ठीक है। पांचवा प्रॉब्लम सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ। सिंपल सी भाषा में यहाँ पे लिखा हुआ है मेंबर नेम। मेंबर नेम मतलब आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ, जो अभी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा, does not match with the available data in unified portal. Same जैसे कि मैंने फोर्थ बताया, सेम एज यहाँ भी है दोस्तों। यहाँ पे दोनों डिटेल आपका मैच नहीं हो पा रहा है। दोनों डिटेल कहने का मतलब होता है जो भी आपके आधार कार्ड पे नाम है या तो फिर जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है, दोनों डिटेल आपके पीएफ अकाउंट से मैच नहीं हो पा रहे, जिसके वजह से आपके पास यहाँ पे आ जाता है member name date of birth does not match with the available data in unified portal, ठीक है। फिर से मैं आपको सिंपल से भाषा में आपको समझा देता हूँ। जो भी आपके आधार कार्ड पे आपका नाम है या तो फिर डेट ऑफ बर्थ है, वही डिटेल आपके पीएफ अकाउंट में नहीं है, वही डिटेल आपका यूएन अकाउंट में नहीं आपका यहाँ पे डाला गया है आपके एम्प्लॉयर आपके कंपनी वजह से, जिसके वजह से आपके पास इस प्रकार से प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो ठीक इस प्रकार से करेंगे तो इसका भी दोस्तों एक ही सोल्यूशन है, आपको ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म फिलअप करना होगा और ज्वाइंट डिक्लेरेशन फॉर्म फिलअप करने के बाद यहाँ पे देखिए नेम का ऑप्शन नजर आता होगा, तो जो भी आपका करेक्ट नेम होगा तो यहाँ पे आप फिलअप कीजिएगा, जो भी रॉन्ग अपडेट किया गया वो यहाँ पे फिलअप कीजिएगा। सेम ऐसो आपको यहाँ पे आपके पास डेट ऑफ बर्थ का भी नजर आ जाता है, तो जो भी गलत डेट ऑफ बर्थ होगा वो यहाँ पे फिलअप कीजिएगा, उसके बाद सही डेट ऑफ बर्थ जो होगा वो यहाँ पे फिलअप करना है, ठीक है। मैं इस पर कंप्लीट डेडिकेटेड वीडियो पहले से बना के रखा हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता दे रहा हूँ। अगर आप उसे चेकआउट करना चाहते हैं तो आप हमारे प्ले लिस्ट को चेक कीजिए, वहाँ पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको जनरली पांच रीजन बताया हूँ, यही दोस्तों प्रॉब्लम आपके पास भी आता होगा, पांच में से कोई एक सा आता होगा। अगर दोस्तों इसके अलावा और भी आपके पास कोई सा प्रॉब्लम आता होगा तो आप Comment कर दीजिएगा, मैं उसका सॉल्यूशन बता दूंगा और उसके बारे में भी आपको समझा दूंगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों अभी तक जितना भी मेजर प्रॉब्लम देखा गया इन्हीं पांच में से एक सा कोई सा भी आपके पास आ जाता होगा। तो इस वीडियो से मैं आपको कंप्लीट डिस्कशन कर दिया हूँ कि जब भी अपना Uan Number को एक्टिवेट करने की कोशिश करते हैं तो आपका Uan Number activate नहीं हो पाता है और आपके पास काफी सारा एरर्स हो जाता है, प्रॉब्लम आ जाता है। इस वीडियो में आपको पांच प्रॉब्लम बताया हूँ, इनमें से कोई सा एक आपके पास आता हुआ इसका क्या मतलब होता है वो भी मैं आपको समझा दिया हूँ, इसे किस प्रकार से ठीक करना है वो भी मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। और भी दोस्तों इसके अलावा आपके पास कोई भी प्रॉब्लम आता होगा, कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ क्वेरी है, तो वीडियो के नीचे देखिए Comment बॉक्स में नजर आता होगा, वहाँ पे Comment कीजिए, या तो फिर हमें instagram पे मैसेज कीजिए, वहाँ पे डीएम कीजिए, वहाँ पे Follow कीजिए। जो भी प्रॉब्लम होता है आप instagram से भी हमसे सोल्यूशन ले सकते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ जो भी इस वीडियो में आपको जानकारी दी हूँ सब कुछ आपको समझ आ गया होगा, वीडियो भी आपको अच्छा लगा हो, वीडियो भी आपके लिए काफी हेल्पफुल हुआ होगा। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को फटाफट लाइक कर देना। चैनल पर नए हैं इस प्रकार वीडियो पाना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे देखिए Subscribe का बटन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर देना, बेल घंटी भी आप लोग को प्रेस कर देना ताकि आने वाला हर नेक्स्ट वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। तो फिर से मिलते हैं दोस्तों एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।